Semiconductor industry एक foundational industry है। Semiconductor का उपयोग आज प्लेन से लेके ट्रेन, ट्रेन से लेके कार, कार से लेके टीवी, हर एक चीज़ में, जो आपके हाथ में जो माइक्रोफोन है, जो कैमरा आप देख रहे हैं, जो टीवी, जिस टीवी के ऊपर आप देख रहे हैं, वो सब में semiconductor का उपयोग होता है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने एक comprehensive semiconductor programme first January 2022 को लॉन्च किया था। अभी यूएस में State visit के दौरान माननीय प्रधानमंत्री जी ने माइक्रॉन टेक्नोलॉजीज़ के प्रपोजल को अनाउंस किया है। माइक्रॉन टेक्नोलॉजी विश्व की सबसे बड़ी पांच semiconductor कंपनीज में से एक है। अगले डेढ़ साल के अंदर यानी छः क्वार्टर के अंदर अंदर माइक्रॉन की मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। मेड इन इंडिया माइक्रॉन की चिप बन के निकलेगी। Semiconductor industry एक foundational industry है। Semiconductor का उपयोग आज प्लेन से लेके ट्रेन, ट्रेन से लेके कार, कार से लेके टीवी, हर एक चीज़ में, जो आपके हाथ में जो माइक्रोफोन है, जो कैमरा आप देख रहे हैं, जो टीवी, जिस टीवी के ऊपर आप देख रहे हैं, वो सब में semiconductor का उपयोग होता है। जैसे स्टील industry है, जैसे केमिकल industry है, वैसे ही semiconductor industry एक foundational industry है। इसीलिए माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने एक comprehensive semiconductor programme first January 2022 को लॉन्च किया था और इस पे बहुत ही फोकस करके लगातार रिव्यू करके प्रधानमंत्री जी ने semiconductor industry के सारे के सारे जो foundational सेटअप है उसको स्थापित किया। और अभी यूएस में State visit के दौरान माननीय प्रधानमंत्री जी ने माइक्रॉन टेक्नोलॉजीज़ के प्रपोजल को अनाउंस किया है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रपोजल है। ये प्रपोजल माइक्रॉन टेक्नोलॉजी विश्व की सबसे बड़ी पांच semiconductor कंपनीज में से एक है। बहुत बड़ा इनका मैन्युफैक्चरिंग बेस है। वो हिंदुस्तान में अपना पहला चिप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बनाएंगे। इसको आप समझें, अगर ये एक वेफर है, इस वेफर के अंदर करीब बीस हज़ार चिप्स हैं। इतने से वेफर के अंदर बीस हज़ार चिप्स हैं। बहुत ही बारीक होती है, बहुत ही महीन काम होता है, बहुत ही बारीक काम होता है। मतलब नैनो पार्टिकल्स जिसको आप आंख से नहीं देख सकते, आपको बहुत ही सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट से ही देखना पड़ेगा। इस वेफर को फिनिश करके, इसका रॉ वेफर लेके आएंगे इंडिया में, इसको फिनिश करके इसके अंदर से चिप को एक्सट्रैक्ट किया जाएगा, इसमें से चिप निकाली जाएगी। वो चिप फिर बाद में इस तरह की उसके अंदर उसकी स्केलेटन मसल्स जैसे शरीर की होती है वैसे ही उसको पूरा चिप बनाई जाएगी, इस तरह की फॉर्म बनाई जाएगी। जो कॉम्प्लेक्स चिप्स होती है उसमें कई कई सौ किलोमीटर के आसपास की वायरिंग होती है अंदर, बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है। इसके छोटा सा आप देख रहे हैं, इसके अंदर कई किलोमीटर की वायरिंग है।
और इसके अंदर पावर सप्लाई, इसके बाकी दुनिया से कैसे जुड़ेगा, वो सब चीज़ें इसके अंदर डिज़ाइन होती है। ये सारा का सारा प्रोसेस रॉ वेफर से लाके सारा का सारा प्रोसेस और इसमें बाद में जो मॉड्यूल बनता है, ये मॉड्यूल जाता है फिर किसी भी प्रोडक्ट में, लैपटॉप में, कंप्यूटर में, आपके इस जो टीवी देख रहे हो उस टीवी में, सब में ये वाला मॉड्यूल्स लगता है फिर। तो इस तरह का जो पूरा जो कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, ये सारा का सारा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस माइक्रॉन के चिप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट में बनेगा। अगले डेढ़ साल के अंदर यानी छः क्वार्टर के अंदर अंदर माइक्रॉन की मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। मेड इन इंडिया माइक्रॉन की चिप बन के निकलेगी।
इससे भारत आत्मनिर्भर भी बनेगा, रोजगार भी बढ़ेगा।
हाँ बिल्कुल, semiconductor industry foundational industry है। इसका उपयोग इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग में, डिफेंस में, कार में, ट्रेन बनाने में, सब चीज़ों में इसका उपयोग होगा। तो सब इन सब इंडस्ट्रीज़ के लिए इसका उपयोग होगा।